हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हमारे YouTube channel Vidya institute Gorakhpur में स्वागत है दोस्तों। यह वीडियो डीएलएड दो उन्नीस बैच के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि डीएलएड थर्ड सेमेस्टर के एग्जाम को लेकर बहुत ही असमंजस की स्थिति बनी हुई है। अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं आया दोस्तों कि अप्रैल में पेपर होगा, मई में होगा, जून में होगा, लेकिन आप लोग का जो सेमेस्टर है थर्ड सेमेस्टर आप लोग को छः फरवरी को कंप्लीट हो चुका है और फोर्थ सेमेस्टर स्टार्ट हो चुका है। और आज देखिए डायट मथुरा में भी लेटर आ चुका है। देखिए लेटर देखिए क्यों ये जारी किए हैं। देखिए इनका जो प्रावधान होता है डायट मथुरा का बहुत ही गलत है दोस्तों। अभी थर्ड सेमेस्टर का इंटर्नशिप भी कंप्लीट नहीं हुआ, इन्होंने डेट भी जारी कर दिया कि हमारा इंटर्नशिप जून में शुरू हो जाएगा। यानी दोस्तों देखिए पिछले वीडियो में मैं एक वीडियो में बनाकर बताया था आपको कि डायट मथुरा में ही कितने दो से तीन हजार प्रशिक्षु को रोका गया था। किसमें? जो बैक थे, बैक प्रशिक्षु को रोका गया था एग्जाम फॉर्म भरने के लिए। क्यों रोका गया था? क्योंकि उनका इंटर्नशिप कंप्लीट नहीं हुआ था। तो देखिए दोस्तों एक कभी अपना अपना काम करते हैं, न पीएनपी का न एससीईआरटी, किसी का नहीं सुनते हैं। तो दोस्तों इनका तो गलत है सिस्टम पूरा। अभी अपना थर्ड सेमेस्टर का इंटर्नशिप कराना चाहिए दोस्तों, उसके बाद फोर्थ का डेट देना चाहिए। अभी देखिए छुट्टी भी बढ़ गया दोस्तों। देखिए अब मैं एक लेटर दिखा रहा हूँ आपको छुट्टी का। देखिए चार अप्रैल तक गवर्नमेंट की स्कूल की सारी बंद हो चुकी है दोस्तों, चार अप्रैल तक। तो एक से आठ तक की स्कूलें बंद हो चुकी हैं। तो देखिए तो इन लेटर से कोई मतलब नहीं है दोस्तों। जो अब डायट मथुरा में है उनके लिए महत्वपूर्ण दोस्तों, और डिस्ट्रिक्ट के लिए कोई इतना महत्वपूर्ण न्यूज नहीं है। इसका महत्वपूर्ण न्यूज होता तो मैं आपको जरूर बताता। ये डायट मथुरा के लिए जिनका महत्वपूर्ण है वो अपना काम करें, ठीक दोस्तों, क्योंकि अब जो डायट के प्राचार्य हैं वो अपने अंडर में ये सब काम देखते हैं। जितने भी इनके अंडर में प्राइवेट कॉलेज आते हैं उन्हीं का बात माना जाता है, न कि पीएनपी एससीईआरटी कुछ नहीं यहाँ चलता है, ठीक दोस्तों। इसीलिए दो या तीन हजार प्रशिक्षु को रोका गया था। अब बात छोड़िए दोस्तों इसकी बात, अब मेन पॉइंट पर आते हैं आपके एग्जाम को लेकर। अब आइए ऊपर आते हैं, आपको दिखाते हैं। यहाँ पर एक नीरज चक्रवर्ती कोई स्टूडेंट था, मेरे पर कमेंट किया था मेरे वीडियो पर, सर आप इस बात को लीजिए, वीडियो बनाइए और शेयर कराइए दोस्तों। जैसा कि आप लोग का पेपर अप्रैल में मुश्किल होना है क्योंकि चुनाव, देखिए दोस्तों मैं इसका भी लेटर रखा हूं, इसमें मैं हर एक पॉइंट में लेकर चल रहा हूं दोस्तों। इसमें आपको मैं हर एक पॉइंट दिखाऊंगा, चुनाव से लेके आप लोग को पिछला धरना अट्ठारह मार्च के जितने धरना दिए गए थे, कितने धरना, सब कुछ बारे में बताऊंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तभी एक एक बात समझ में आएगी। अब देखिए जो चुनाव का डेट घोषित किया गया था आप लोग क्या धरना के बाद दिया गया था। अब चुनाव घोषित कब किया गया? पंद्रह अप्रैल से आपका चुनाव होगा। तो दोस्तों पंद्रह अप्रैल से चुनाव हुआ तो यानी पंद्रह अप्रैल के पहले आपका एग्जाम हो सकता है। लेकिन देखिए दोस्तों उसमें भी आप लोग को टाइम लगता है, फॉर्म भरना, फॉर्म भरने के बाद आप लोग को मान लीजिए first semester, second semester, third semester, fourth semester सबका पेपर एक साथ लिया जाता है। तो क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर का एडमिशन दो हज़ार इक्कीस बैच का हुआ नहीं है तो पेपर अब एक साथ होने वाला है, यानी जिनका बैक है उनका भी और जिनका पेपर भी होने वाला है थर्ड सेमेस्टर का उनका भी, और जिनका फर्स्ट सेमेस्टर में बैक है उनका भी पेपर एक साथ होने वाला है। इसीलिए अब आप लोग को टाइम लगेगा। तो आप लोग ये मान के चलिए कि आप लोग का पेपर अप्रैल में होना मुश्किल लग रहा है, लेकिन दोस्तों आप लोग को हार नहीं मानना है। यही इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं कि आप लोग का पेपर मई में जाए जून में जाए उससे मतलब नहीं है दोस्तों। आप लोग को फिर से यूनिटी बनाना है। जैसे आप लोग पिछले वीडियो में बनाए थे, पिछली बार जब बताए थे कि डीएलएड प्रशिक्षण उन्नीस बैच तृतीय सेमेस्टर एग्जाम को बैक पेपर अप्रैल में होगा। मतलब सेमेस्टर एग्जाम और बैक पेपर सब किसी में होंगे, अप्रैल में हो गए। ये पीएनपी ने जवाब दिया था। अब कब धरना गया था? 18 मार्च के धरना दिया गया था और बिल्कुल सफर रहा दोस्तों। एक बार फिर से उसी प्रकार से आपको अप्रैल में देना पड़ेगा। यदि दोस्तों इस बार आप लोग धरना पर नहीं जाते हैं तो दोस्तों देखिए, आप लोग एक बार देख लें, इसको पूरा देख लें, तभी आप लोग को समझ में आएगा दोस्तों। देखिए लिखा हुआ है, एक किसी ने मुझे भेजा ही है, किसी अध्यक्ष ने भेजा किसी डिस्ट्रिक्ट के, कि सभी एक बार फिर से विशाल धरने की तैयारी शुरू कर दें अप्रैल में। किसके लिए? देखिए दोस्तों, यदि आप धरना नहीं देते हैं तो आप लोग को एग्जाम समय से नहीं होता है। यदि समय से नहीं हुआ तो शिक्षक भर्ती में जो नया वाले वाले शामिल नहीं हो पाएंगे दोस्तों। तो आप लोग को एग्जाम करवाना पड़ेगा और एग्जाम कैसे होगा? यूनिटी के साथ होगा, एकता आप लोग बनाएं तभी हो सकता है। अब आप लोग को क्या करना है, देखिए सबसे पहले आप लोग ज्ञापन दीजिए। कहाँ पर देना आप लोग को? डाइट पर देना है। हर एक डाइट, जितने भी पचहत्तर जिले हैं, पचहत्तर जिलों में sixty seven, sixty seven diet होते हैं, तो सिक्सटी सेवन डाइट में आप लोग क्या करें, ज्ञापन दें। ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, तभी उन लोग के पास ये प्रावधान मतलब कैसे कैसे क्या करना सब पता चलेगा। ठीक दोस्तों, और मैंने अपने जो ग्रुप है Vidya Institute का, उसने ग्रुप में मैं डाल दिया था। ठीक दोस्तों, उसमें मैं डाल दिया था कि कैसे कैसे लेटर तैयार करना है, उस लेटर के बारे में बताया था। तो आप लोग लेटर बनवाइए और जो लेटर पैड होता है, जैसे आप लोग संयुक्त मोर्चा से हैं तो संयुक्त मोर्चा का लेटर पैड होता है दोस्तों, उस पर छपवा के आप लोग क्या करिए, ज्ञापन देंगे तो ज़्यादा फर्क पड़ता है। और रही बात आपकी एग्जाम को लेकर, तो देखिए यदि आपका पेपर अप्रैल तो नहीं होगा तो मुश्किल लग रहा है दोस्तों। यदि धरना देते हैं तो आप लोग का Scrutiny का रिजल्ट दे दिया जाएगा, Scrutiny का रिजल्ट आ जाएगा दोस्तों, तो आप लोग को चांस बनेगा कि आप लोग का पेपर मई के फर्स्ट वीक में होने की चांसेस बन जाएगी। क्योंकि अभी बोर्ड का देखिए, बोर्ड का जो पेपर है, बोर्ड का पेपर का डेट अभी नहीं आया है। पेपर तो टल गया बोर्ड का, लेकिन डेट नहीं आया। डेट आने से पहले यदि पीएनपी पीएनपी क्या करता है, यदि आप लोग का डीएलएड का पेपर का डेट दे देता है तो बिल्कुल सही रहेगा दोस्तों। तो आप लोग धरना देंगे दो या पाँच के बीच में, पाँच अप्रैल के बीच में यूनिटी बनाइए, एक बार पीएनपी के धरना दीजिए, तभी आपको एग्जाम का डेट आ सकता है। यदि एग्जाम का डेट दो मई के बाद, यदि तीन चार पाँच मई जो भी आ जाए दोस्तों, तो आप लोग के लिए बहुत ही बेटर रहेगा। यदि मई में पेपर होता है, यदि आप लोग धरना नहीं देते तो मई में पेपर नहीं होता है, तो पेपर देखिए जब बोर्ड पेपर का डेट आ जाएगा दोस्तों, तो बोर्ड पेपर पच्चीस से तीस दिन चलता है, तो पच्चीस दिन से तीस दिन तक पूरा मई ले चला जा सकता है जा सकता है। यदि मई में पेपर नहीं हुआ तो जून में जाएगा तो दोस्तों, जून के बाद जुलाई अगस्त आपका फोर्थ सेमेस्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। उस समय जब आपका पेपर होगा थर्ड सेमेस्टर का जून में, तो कापियाँ डेढ़ महीने चेक करने में लग जाएंगी, एक से डेढ़ महीने चेक करने के बाद आपको क्या होगा, फोर्थ सेमेस्टर का पेपर बहुत लेट से होगा, यानी नई भर्ती में आप शामिल नहीं हो पाएंगे। तो दोस्तों आपको एक काम करना पड़ेगा कि आप लोग यूनिटी बनाइए, संगठन बनाइए और एक साथ मिलकर क्या करिए, पीएनपी पर दो या पाँच अप्रैल के बीच में धरना दीजिए। और ये वीडियो जो भी अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, जो भी जिले और पीएनपी तक हैं, उनको सबको पहुंचाइए, तभी आप लोग का काम बन सकता है।
और मैं आप लोग के साथ आग्रह कर रहा हूँ कि जो डाइट मेरठ से हैं दोस्तों, डाइट मेरठ से संजय कुमार जी हैं, मैं उनको पहले ही बोल चुका हूं कि एक तारीख को उनका धरना, इकतीस तारीख को बोला था लेकिन वो एक तारीख को पहुंचने वाले हैं। एक तारीख को उनका ज्ञापन है डाइट मेरठ में, तो आप लोग मेरठ में ही ध्यान देंगे। तो मेरठ से भी जितने प्रशिक्षु देख रहे हैं वहाँ पर जाएंगे, धरने में शामिल होंगे। धरना नहीं देना है, ज्ञापन देना दोस्तों, ज्ञापन देंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा, ज्ञापन कहीं भी दे सकते हैं, किसी भी डाइट में कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद फिर दोस्तों आप संगठन की बात किया जाए दोस्तों, देखिए जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष हैं और जिला अध्यक्ष जो भी हैं, सभी लोग को मिलकर एक संगठन के साथ काम करना पड़ेगा, तभी ये जो भी धरना देने वाले हैं आप लोग तभी सफल हो पाएगा। वरना दोस्तों कोई कहता है कि कोई जाता भी नहीं है धरने में और अपना क्रेडिट लेना चाहता है, आगे बढ़कर आगे बढ़ेंगे भी नहीं और पीछे से ही कह के कहते हैं हम ही सब किए हैं, हम ये किए हैं, हम वो किए हैं, इस तरह से अपना क्रेडिट लेते हैं दोस्तों। तो ये बिल्कुल ही गलत काम है दोस्तों। तो आप लोग ध्यान रखें कि क्रेडिट लेने के काम ना करें। आप लोग बस ये लेकर चले कि आप लोग को डेट्स निकल डेट शीट निकलवाना है, Scrutiny का रिजल्ट अप्रैल में ही आना चाहिए तो आना चाहिए दोस्तों। यदि मैं आपको बोला हूं कि आप लोग डाइट में धरना दीजिए, जैसा मैंने बोला कि संजय यादव जी धरना देंगे, इसी तरह से आप लोग क्या करिए, हर एक डिस्ट्रिक्ट में सिक्सटी सेवन डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट से पचहत्तर है लेकिन सिक्सटी सेवन में डाइट है, तो सिक्सटी सेवन डाइटों में आप लोग क्या करिए, ज्ञापन दीजिए। उसके बाद दो या तीन में आप लोग विशाल धरना देने के बनाएं और विशाल धरने का प्रावधान रखें कि कैसे कैसे क्या करना है। देखिए एकमात्र लक्ष्य शिक्षक भर्ती में शामिल होना, देखिए जो भी ये बनाया हुआ है, जो भी IT cell का जो भी हेड है उन्होंने बनाया है और मुझे ये सेंड किया गया है कि ये आप वीडियो बनाइए डीएलएड उन्नीस बैच के लिए। एकता मतलब एकता के साथ सब लोग काम करें तभी आप इन लोग का एग्जाम हो सकता है टाइम से, वरना टाइम से एग्जाम नहीं होगा तो ये लोग भर्ती में भी शामिल नहीं हो पाएंगे। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि दो हज़ार बाईस में चुनाव होने वाला है, विधानसभा चुनाव होने वाला है, तो उसमें उसके पहले आप लोग का भर्ती जरूर आएगा और भर्ती में उन्नीस बैच देखिए शामिल नहीं होता है तो बहुत ही लंबा समय लग सकता है, चार साल पाँच साल तक भर्ती नहीं आने वाली है। तो लास्ट मौका है दोस्तों उन्नीस बैच के लिए, तो उन्नीस बैच कोशिश करें कि आप लोग का एग्जाम जल्द से जल्द हो। कोशिश करने के लिए जितना भी हम तरीका बताएं दोस्तों, आप लोग अपने दोस्तों तक पहुंचाएं, शेयर करें वीडियो को, तभी आप लोग को एक एक बात समझ में आएगी। और एक साथ मिलकर आपको काम करना है, ऐसा नहीं कि लड़के काम करें लड़कियां नहीं जा रही हैं दोस्तों। देखिए गर्ल्स और बॉयज़ दोनों को मिलकर काम करना पड़ेगा, तभी ये पॉसिबिलिटी बनेगी दोस्तों। ठीक दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में यहीं तक और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।